Hello friends, welcome back to our channel myself Archana, my simple parlour blog channel में आप सबका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। सो फ्रेंड्स, आज मैं शेयर करने वाली हूँ एक ब्यूटीफुल सा रिसेप्शन ब्राइडल मेकअप लुक, जहाँ पे आप लोग देखेंगे फ्लॉलेस बेस कैसे रेडी करते हैं और एक ब्यूटीफुल सा colourful eye makeup. Okay friends, तो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैंने एक वेट वाइप से अच्छे से फेस को क्लीन कर लिया था। उसके बाद मैंने एल्फ गुडनेस का सीरम यूज़ की हूँ जो बहुत ही अच्छा है। उसके बाद मैंने यहाँ पे Pond's oil free moisturiser use कर रही हूँ। मेरे जो मॉडल है उसका स्किन ऑयली है, इसीलिए मैंने ऑयल फ्री मॉइस्चराइज़र यूज़ की हूँ। उसके बाद यहाँ पे फ्रेंड्स मैं शुगर का इल्यूमिनेटिंग मॉइस्चराइज़र यूज़ कर रही हूँ। देखिए कितना अच्छे से ग्लो आ गया है फेस पे। तो उसके बाद मैं दो चार मिनट वेट करने के बाद मैंने शुगर का प्राइमर यूज़ की हूँ, लेकिन फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने दिखा नहीं पाई थी, थोड़ा पार्लर में कस्टमर्स आ गए थे तो ये वाला स्किप हो गया। उसके बाद मैंने यहाँ पे एक बहुत ही चीप क्वालिटी का लिप बाम लगाई हूँ जो मैंने ट्वेंटी रुपीज़ में परचेज़ किया था। और ये वाला लिप बाम कौन कौन यूज़ करता है और इसका नेम क्या है आप लोग कमेंट में बता सकते हैं, मैं भी देखूँ कौन कौन ये यूज़ करते हैं। ओके फ्रेंड्स, उसके बाद मैं यहाँ पे जो क्रेलोन का सुप्रा पैलेट है वहाँ से मैं थ्री ज़ीरो थ्री जो कलर है उससे मैं जहाँ पे मेरा जो मॉडल का प्रॉब्लमेटिक एरिया है वहाँ वहाँ मैं टारगेट कर रही हूँ, वहाँ पे मैंने अच्छे से लगा दिया है। उसके बाद मैं यहाँ पे पीएसी का जो ब्यूटी ब्लेंडर है जो मेरा ऑल टाइम फेवरेट है उसी से अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ फ्रेंड्स। और सामने आप मेरे कैमरा मैन को भी देख सकते हैं जो कि मेरा स्टूडेंट है, मुझे बड़ा हेल्प कर रहे हैं वीडियो को शूट करने के लिए, क्योंकि मेरा जो पार्लर है फ्रेंड्स वो मतलब ज़्यादा बड़ा नहीं है, छोटा है, तो उसी में मुझे सब कुछ मैनेज करना पड़ता है, तो थोड़ा सा इग्नोर करिएगा इसको।
ओके फ्रेंड्स, और यहाँ पे मैं बेस रेडी कर रही हूँ सुप्रा पैलेट से एफ एस ट्वेंटी टू और उसके साथ मैंने मिक्स किया है फॉरएवर फिफ्टी टू से F L F zero double one shade. वो अच्छे से मिक्सिंग करके मैं उसको यूज़ कर रही हूँ। और फ्रेंड्स आज मैं थोड़ा सा फेयर मेकअप कर रही हूँ और ब्लेंड करने के बाद उतना नहीं लग रहा है कि फेयर हुआ है, स्किन के साथ मिक्स हो गया है। उसके बाद मैं यहाँ पर मेबलिन का एज रिवाइंड कंसीलर यूज़ कर रही हूँ फ्रेंड्स। अंडर आई पे, नोज़ पे, फोरहेड पे, चिन पे, इस जगह पे मैंने लगा लिया है और उसको अच्छे से ब्लेंड भी कर रही हूँ। इस तरह से देखिए टैप टैप करते हुए आपको ब्लेंडिंग करना होगा, अच्छे से ब्लेंड करना होगा फ्रेंड्स। और उसके बाद मैं यहाँ पे पीएसी का ट्रांसलूसेंट पाउडर से अच्छे से पूरे मेकअप को मैं सेट कर रही हूँ ताकि क्रीजिंग ना हो और मेकअप लॉन्ग लास्टिंग भी रहे अच्छे से। उसके बाद मैं यहाँ पे अच्छे से ब्रश कर लूँगी जो भी एक्स्ट्रा प्रोडक्ट है वो अच्छे से। उसके बाद मैं यहाँ पे पीएसी का ब्राउजिंग पाउडर यूज़ कर रही हूँ फ्रेंड्स, देखिए इस तरह से।
तो फोरहेड पे भी मैं कर लूँगी, चिन पे भी कर लूँगी इस तरह से। देखिए, उसके बाद मैं यहाँ पे नोज़ कंटूर कर रही हूँ। मेरे मॉडल का नोज़ थोड़ा सा ब्रॉड टाइप का है तो उसे अच्छे से कंटूर कर रही हूँ। उसके बाद मैं यहाँ पे ब्लश कर रही हूँ मिस क्लियर का ब्लश एंड पैलेट से। बहुत अच्छा है अफोर्डेबल में। और फ्रेंड्स यहाँ पे मैं जो ब्रश यूज़ कर रही हूँ उसका नेम मैं नहीं बता सकती, ये बहुत पुराना है तो इसका नेम मिट गया था। उसके बाद मैं यहाँ पे फ्रेंड्स पाउडर से कट कर रही हूँ गाल को, जो मैंने कंटूर और ब्लश ऑन किया था वो और भी पॉप आउट होके दिखे इसलिए। उसके बाद मैं यहाँ पे मेकअप रेवोल्यूशन का हाइलाइटर यूज़ कर रही हूँ, बहुत ही अच्छा है, बहुत अच्छे से ग्लो आता है फेस पे। उसके बाद मैं फ्रेंड्स यहाँ पे फेसेस कनाडा का मेकअप फिक्सर यूज़ कर रही हूँ ताकि हमारा जो मेकअप है बहुत ही लॉन्ग लास्टिंग हो, बहुत टाइम तक स्टे करे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमारा बेस मेकअप डन हो चुका है। अभी मैं आईब्रो को ड्रॉ कर रही हूँ। पहले मैं एक स्पूली की हेल्प से अपर डायरेक्शन में आईब्रोज को कॉम कर ली हूँ और यहाँ पे मैं स्विस ब्यूटी का ब्रश यूज़ कर रही हूँ और आईब्रो को ड्रॉ करने के लिए म्यूज़िक फ्लावर का जेल आईलाइनर यूज़ की हूँ फ्रेंड्स। उसके बाद मैं यहाँ पे एल्फ कॉस्मेटिक्स का कंसीलर यूज़ की हूँ और आज मैं आई मेकअप करूँगी फ्रेंड्स जैकलिन हिल पैलेट से। सबसे पहले मैं पीएससी का 202 ब्रश ली हूँ और मैं आज मेरे मॉडल का साड़ी के कलर के अकॉर्डिंग ही आई मेकअप करूँगी। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे ग्रीन कलर ली हूँ और एक सी क्रिएट की हूँ और आ, मैं ग्रीन कलर को अच्छे से ब्लेंड करूँगी डीप पिंक कलर से, क्योंकि मेरे जो मॉडल है उनके साड़ी में भी ऐसा कलर है। तो मैं आज पूरा आई मेकअप साड़ी के कलर के अकॉर्डिंग ही करूँगी। उसके बाद मैं यहाँ पे एक बड़ा सा ब्रश ली हूँ, ब्लेंडिंग ब्रश, ऑरेंज कलर लेके उसको अच्छे से ब्लेंड की हूँ ऊपर। उसके बाद मैं आउटर कॉर्नर पे भी अच्छे से पिंक कलर से मैं फिल करूँगी ताकि आउटर कॉर्नर पे और डेप्थ आए। उसके बाद मैं आईलिड पे गोल्डन कलर लगा रही हूँ फ्रेंड्स। देखिए इस तरह से आई मेकअप कितना कलरफुल लग रहा है और बहुत ही अच्छा लग रहा था मेरे मॉडल के ऊपर। उसके बाद मैं यहाँ पे मेकअप रेवोल्यूशन का हाईलाइटर लगा रही हूँ ब्राउ बोन पे और इनर इनर कॉर्नर पे। उसके बाद मैं यहाँ पे मेबलिन का आईलाइनर यूज़ कर रही हूँ और एक विंग आईलाइनर ड्रॉ की हूँ फ्रेंड्स। और ये मेकअप आप लोगों को कैसा लगा ज़रूर कमेंट में बताइएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा फ्रेंड्स आगे ऐसे और भी वीडियोस देखने के लिए। उसके बाद मैं यहाँ पे लैक्मे का काजल यूज़ की हूँ फ्रेंड्स। उसके बाद मैं काजल को ब्लेंड कर रही हूँ ग्रीन कलर की आई शेडो के साथ। उसके बाद मैं फ्रेंड्स यहाँ पे थोड़ा सा पिंक कलर भी दी हूँ नीचे। यहाँ पे मेरा आई मेकअप एकदम डन हो चुका है। उसके बाद मैं यहाँ पे मस्कारा लगा रही हूँ फ्रेंड्स। और फ्रेंड्स मैं यहाँ पे मिस क्लियर का मस्कारा लगा रही हूँ, अच्छे से भर भर के मस्कारा लगा दूँगी। उसके बाद मैं यहाँ पे आई लैश लगा रही हूँ। ओके फ्रेंड्स, आप जब आई लैश लगाओगे सबसे पहले उसको ग्लू लगा के और एक दो मिनट के लिए छोड़ दीजिए, उसके बाद लगाइए, इससे अच्छे से सेट हो जाता है आँखों में और इनके आँखें देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है। उसके बाद मैं यहाँ पे लिपस्टिक लगा रही हूँ। तो सबसे पहले मैं लिप लाइन कर रही हूँ, ड्रॉ कर रही हूँ। तो मैं यहाँ पे एलेटिन का लिप लाइनर यूज़ कर रही हूँ। एक्चुअली ये लिपस्टिक है, उसी के साथ मैं लिप लाइनर ड्रॉ कर रही हूँ। उसके बाद मैं यहाँ पे शुगर का लिपस्टिक यूज़ कर रही हूँ। देखिए, तो यहाँ पे मैं थोड़ा कंफ्यूज थी कि मैं लाइट कलर का लिपस्टिक यूज़ करूँ या डीप। फिर मुझे मन किया कि इस ऐसा कलर मैं लगाऊँ, तो मैंने लगाया ऐसा, तो अच्छा भी लग रहा था इनके ऊपर। आप लोगों को कैसा लगा ज़रूर कमेंट में बताइए। उसके बाद मैं फिर से थोड़ा सा टचअप कर रही हूँ, हाईलाइटर लगा रही हूँ। तो यहाँ पे मेरा मेकअप एकदम डन हो चुका। तो ये रहा इनका फाइनल लुक। आप लोगों को ये मेकअप कैसा लगा, अगर हेल्पफुल लगा हो तो मेरे वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फ्रेंड्स, आप लोगों का सपोर्ट मुझे बहुत ज़रूरी है।
बाय बाय फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।